Stock market studies में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ IRCTC के बारे में, क्योंकि IRCTC का स्टॉक आज के दिन SPLIT किया गया है और एक फिर से एक बार आपको मौका मिला है सस्ते में इस कंपनी को बाय करने के लिए, क्योंकि इसका प्राइस रेंज आप देख सकते हैं सिक्स थाउजेंड तक भी क्रॉस कर चुके थे। मैं जब से इसके ऊपर वीडियो बना रहा था तब इस कंपनी का प्राइस रेंज करीबन एट हंड्रेड के रुपीज़ था, तो तब से लेके सिक्स थाउजेंड तक भागा और आज कंपनी SPLIT करने के बाद उसी रेंज में फिर से एक बार आ चुके हैं। तो आप इसमें अभी इस टाइम पे इसमें कितना मौका है और तो यहाँ पे मैं सारे जानकारी आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहेगा। तो चलो देखते हैं आज के IRCTC के बारे में। देखिए, कंपनी SPLIT होने के बाद कंपनी का जो प्राइस रेंज है, जो आज के दिन का क्लोजिंग है, वो करीबन करीबन 923 रुपीज़ है। तो कंपनी जब स्टार्ट हुआ, मतलब SPLIT होने के बाद करीबन 810 रुपीज़ से स्टार्ट हुआ। उसके बाद देखिए कितना ज़बरदस्त यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला और उसके बाद एक साइड बेसिस चला और निफ्टी में आज बहुत तेज़ी से गिरावट हुआ, करीबन तीन सौ परसेंट, तीन सौ पॉइंट से भी ज़्यादा। तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग दिखा, तो फिर भी देखिए एक अपटर्न में। तो कुछ दिनों से IRCTC में बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग हो रहा था, तो आज के दिन उस प्रॉफिट बुकिंग शायद ख़त्म हो गया और प्रॉफिट बुकिंग ख़त्म होने के बाद फिर से एक अपटर्न दिखाया। तो मुझे नहीं लगता प्रॉफिट बुकिंग ख़त्म हो गया, मुझे और भी लग रहा है कि थोड़ा सा और भी गिर सकता है, क्योंकि आज के दिन SPLIT होने के बाद ज़्यादातर बाइंग हुआ है, तो शायद इसलिए आज के दिन एक तेज़ी देखने को मिला। तो पिछले दिनों में आपको देखने को मिलेगा इसमें कितना तेज़ी होगा कि गिरावट होगा, वो तो बात के बात है। तो आप पहले एक बार सोच लीजिए, जिस कंपनी का प्राइस रेंज करीबन सिक्स थाउजेंड रुपीज़ चल रहा था, उसका प्राइस अभी आपको करीबन वन थाउजेंड के नीचे मिल रहा है। तो सस्ते में इस कंपनी का प्राइस मिल रहा है, तो ये मौका को मत गवाइए, क्योंकि कंपनी में बहुत पोटेंशियल है, कंपनी का बहुत सारे बिजनेस मॉड्यूल है। बहुत बार मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, क्योंकि कंपनी जिस फैक्ट जिस सेक्टर से काम करते हैं वो टोटली मोनोपोली बिजनेस करते हैं। कंपनी रेलवे सेक्टर में, कैटरिंग बिजनेस में और कंपनी टोटली गवर्नमेंट सेक्टर से बिलोंग करते हैं। और कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो टिकट से शुरू करके कैटरिंग तक और बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। तो इसके ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ, शायद वो वीडियो आपने देखा होगा। तो इस कंपनी के बारे में एक बात आपको ज़रूर कहूँगा, कंपनी का जो एनुअल रिजल्ट है, एनुअल नहीं क्वार्टर बेसिस जो रिजल्ट है वो फर्स्ट नवंबर में आने वाला है। तो एक बार इस रिजल्ट को आने दीजिए, उसके बाद आप इसमें खरीदारी करिएगा। थोड़ा सा वेट करिएगा, तब इसका प्राइस 1500 भी हो जाए तो तब आप खरीदारी करेंगे। तो थोड़ा सा वेट करिए, क्योंकि कंपनी का जो रिजल्ट है पिछले क्वार्टर का रिजल्ट था वो कोरोना के सिचुएशन में उतना अच्छा खासा रिजल्ट नहीं हुआ, नेगेटिव रिजल्ट था। तो इस सिचुएशन में आपको पॉजिटिव और किस तरीके से ग्रोथ हुआ है कंपनी का परफॉर्मेंस में, उसको आपको देखना चाहिए। तो उसी के बारे में और थोड़ा सा वेट करना, फर्स्ट नवंबर आने दीजिए, उसके बाद आपको लगे स्टॉक में बाई करना है तो आप बाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात बात करूँ तो कंपनी यहाँ पे देखिए 1279 इसका हाई दिखा रहा है, आ, मगर इसका हाई था 6000 के ऊपर, क्योंकि कंपनी SPLIT किया SPLIT किया तो इसलिए यहाँ पे एडजस्टमेंट करके इस प्राइस को हाई दिखा रहा है। तो कंपनी के आज के दिन का डिलीवरी देखिए करीबन करीबन 22% का डिलीवरी आज के दिन कंपनी ने उठाया गया है। तो कंपनी के इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करूँ, कंपनी लार्ज कैप कंपनी है, साथ ही साथ कंपनी का पी रेशियो मुझे बहुत बहुत हाई लग रहा है। साथ ही साथ कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑफ इक्विटी थोड़ा सा वीक लेवल में मुझे यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे फेस वैल्यू दस रुपया दिख रहा है, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे आपको दो रुपया फेस वैल्यू देखने को मिलेगा, क्योंकि क्योंकि one is to five ratio में इसको SPLIT किया गया, तो मतलब एक के बदले आपको पाँच शेयर मिलने वाला था। जो पहले से इस शेयर को खरीदारी करके रखे हैं तो उसको एक के बदले पाँच शेयर आज के दिन मिल चुका है। तो इस आ, मतलब अभी भी आपके डीमैट अकाउंट में नहीं दिखा रहा है तो दो तीन आपको दो तीन दिन होल्ड करना पड़ेगा, क्योंकि टाइम लगता है एडजस्टमेंट करने के लिए। तो पैनिक मत होना, आपके पास ज़रूर इस प्राइस रेंज में पाँच शेयर आपको देखने को मिलेगा। मतलब आपने जितने सारे शेयर खरीदारी करके रखे हैं पहले से, तो उसको आप मल्टीप्लाई पाँच से करेंगे तो आपको उतना शेयर मिल जाएगा। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी का आ, सबसे जो अच्छा चीज़ मुझे लगा वो totally almost debt free company है। साथ ही साथ कंपनी रिटर्न ऑफ इक्विटी अच्छा खासा है और रिटर्न ऑफ डिविडेंड भी कंपनी अच्छा खासा देते हैं। मगर कंपनी का कुछ सेल्स ग्रोथ नेगेटिव में है, क्योंकि कोरोना के सिचुएशन के चलते हुए इसमें नेगेटिव जरूर दिखाया। अर्निंग पर आ, मतलब कंपनी का जो इनकम है वो भी थोड़ा सा मुझे यहाँ पे आ, अच्छा खासा नहीं लगा। और कंपनी का जो कॉम्पिटिटर है उसके हिसाब से कंपनी का कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं है। ट्रैवल एंड एजेंसी जितने सारे सेक्टर है उस सेक्टर से बिलोंग करते हैं, रेलवे सेक्टर से बिलोंग करते हैं कंपनी। तो सिर्फ IRCTC एक मात्र कंपनी है, दूसरा कोई कंपनी नहीं है इसका। मतलब कोई भी कॉम्पिटिटर यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस कंपनी का रिजल्ट देख लीजिए, कंपनी का रिजल्ट अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिर्फ यहाँ पे कोरोना के फर्स्ट सिचुएशन में आपको थोड़ा सा यहाँ पे वीक प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो साल भर की परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे करीबन अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। हर साल में आपको प्रॉफिट ग्रोथ ही देखने को मिलेगा, तो कोई भी साल में आपको नेगेटिव नहीं देखने को मिलेगा। तो कोरोना के सिचुएशन में देखिए 2020 में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया। जिस सालों में कंपनी का परफॉर्मेंस सबसे ख़राब होना था उस सालों में ही कंपनी ने 530 करोड़ का टोटल एवर इनकम किया। तो 2021 में तो सेकेंड लॉकडाउन के चलते हुए कंपनी ने 190 करोड़ का प्रॉफिट किया।
तो कंपनी का जो रिटर्न देखिए, एक साल कंपनी लिस्टिंग हुआ है तो इसलिए 210% आपको रिटर्न दे चुके हैं। पाँच साल का, तीन साल का कोई भी डेटा आपको नहीं मिलेगा। तो सेल्स ग्रोथ अभी भी नेगेटिव में है, प्रॉफिट ग्रोथ अभी भी नेगेटिव में है और रिटर्न ऑफ इक्विटी ठीक ठाक लेवल में है। तो कंपनी के बारे में और एक चीज़ आपको दिखा दूँ, वो है कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पे देखिए प्रोमोटर के पास 87.40% था। यहाँ पे जो जितने सारे प्रोमोटर है टोटली आपको पहले मैं दिखा दूँ, प्रोमोटर जो है वो टोटली गवर्नमेंट है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है रेलवे सेक्टर का वो ही यहाँ पे प्रोमोटर है। तो इस प्रोमोटर के पास 87% होल्डिंग था, अभी 67% का होल्डिंग हो चुका है। मतलब प्रोमोटर ज़्यादातर शेयर यहाँ पे बेच चुके हैं। देखिए गवर्नमेंट जितने सारे शेयर बेचेंगे उसी का फ़ायदा कंपनी को मिलेगा, क्योंकि पब्लिक के पास और इंस्टीट्यूशन के पास और जितने सारे कॉर्पोरेट सेक्टर का कंपनीज है उसके पास इसका शेयर ज़्यादा रहेंगे तो इसका फ़ायदा ऑब्वियसली ज़्यादा देखने को मिलेगा। क्योंकि देखिए कोई भी पीएसयू सेक्टर देख लीजिए, कोई भी पीएसयू बैंक देख लीजिए, कोई भी पीएसयू सेक्टर का स्टॉक देख लीजिए, आपको उसमें ज़्यादातर ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा। आप सेल मान लीजिए, कोल इंडिया मान लीजिए, बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारे एसबीआई है, एसबीआई है, को पीएनबी है, कोऑपरेटिव बैंक है, तो बहुत सारे बैंकिंग्स है जो जिस जिसमें पीएसयू बैंकिंग है उसमें आपको प्रॉफिट अच्छा खासा देखने को मिलेगा, मगर उसका return of equity, sales growth बहुत वीक लगेगा, क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर का स्टॉक उतना अच्छा खासा भागते नहीं। तो यहाँ पे एफ आई के देखिए seven point eight one percent, D I S eight point four eight percent, public के पास सिक्सटीन परसेंट। पब्लिक ज़्यादातर यहाँ पे माल उठा के रखा है और पब्लिक यहाँ पे एफ आई एस और डी आई एस ज़्यादातर माल यहाँ पे बेचना शुरू किया, तो इसीलिए सिक्स थाउजेंड से फोर थाउजेंड तक यहाँ पे एक रैली देखने को मिला डाउन ट्रेंड का। सिक्स थाउजेंड से फोर थाउजेंड तक रैली, ये जो रैली था ये टोटली सेल किया गया है, ज़्यादातर यहाँ पे एफ आई एस और डी आई एस माल बेचा है, तो इसलिए अच्छा खासा एक डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा पाँच दिन में। तो आज के दिन इस कंपनी ने एक अच्छा खासा तेज़ी दिखाया, तो इस तेज़ी के साथ कंपनी फिर से स्टार्ट हुआ। तो मुझे लगता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग और भी हो सकता है, क्योंकि मार्केट ऑलमोस्ट प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, तो इसीलिए मार्केट अच्छा खासा गिरावट दिखाया। तो कल के दिन डो जोन्स भी गिरावट था, मतलब अमेरिकन बाजार भी गिरावट था, तो इसलिए एक इम्पैक्ट इंडियन मार्केट पे भी देखने को मिल सकता था, तो उसी का नज़रिया आज देखने को मिला। तो आपको मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो कंपनी का परफॉर्मेंस आपको एक एकदम फाइव स्टार रेटिंग वाला चार्ट पैटर्न लगेगा। तो देखिए कंपनी अभी स्ट्रगल मोड में है, क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है अभी ठीक ठाक से नहीं चल रहा है, क्योंकि अभी भी बहुत सारे जगह पे लॉकडाउन की सिचुएशन चालू है और अभी भी बहुत सारे ट्रेन्स नहीं चल रहे हैं, तो इसलिए इस कंपनी का अर्निंग उतना अच्छा खासा नहीं हो रहा है, तो इसलिए शायद अभी कंपनी में स्ट्रगल मोड में है। तो अभी प्राइस रेंज आपको अच्छा खासा मिल रहा है। तो आप, आपको मैं एक बात कहूँगा, कंपनी SPLIT किया, इसका वन थाउजेंड के नीचे आपको प्राइस रेंज मिल रहा है, मतलब आप कल जाके खरीदारी मत करिएगा। आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, फर्स्ट नवंबर के इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आने दीजिए, रिजल्ट कैसे पब्लिश करते हैं उसको देखने दीजिए। उसके बाद आपको लगे हाँ कंपनी में पोटेंशियल है, कंपनी में निवेश करना चाहिए, तो आप जरूर निवेश कर सकते हैं। तो दो दिन के लिए मैं वेट करने को बोलूँगा और आपको लगे कि आज ही और कल ही जाके इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए पैसा आपका है, आपको सही जगह पता है और आपको सही दिशा पता है, तो आप जरूर स्टडी करिए, उसके बाद स्टॉक में निवेश करिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है, तो इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।